हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल इनक्रेडिबल Success में आपका स्वागत है। आज है 22 दिसंबर और मैं आपके लिए SSC Stenographer के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस को लेकर के आई हूँ। फ्रेंड्स, एक्चुअली मैं भी एक स्टूडेंट को एग्जाम दिलवाने चली गई थी, जिसके कारण एनालिसिस देने में लेट हुआ, लेकिन जो भी क्वेश्चंस मैं लेकर के आई हूँ सारे क्वेश्चंस 100% रियल है। तो चलिए बिना देर के हुए क्वेश्चंस को देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग इंग्लिश के क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। इंग्लिश में फ्रेंड्स एंटोसिनो में जो वर्ड आए हैं वो मैं बता रही हूँ। सबसे पहले फर्स्ट वर्ड टेनासिटी। टेनासिटी का मीनिंग हो जाएगा दृढ़ता, और अगर इसका सिमिलर वर्ड आया होगा साइनोनिम्स तो परसिस्टेंस हो जाएगा, फर्मनेस हो जाएगा, और अगर एंडो आया होगा तो इसका कोवार्डिस हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, टेनासिटी मतलब दृढ़ता। नेक्स्ट है हॉरेंडुअस। हॉरेंडुअस का मतलब very bad, very bad, unpleasant. तो इसका सिमिलर वर्ड अलार्मिंग, ड्रेड, और वही एंटोनिम्स इसका हो जाएगा calming, quieting. Okay, next question है discreet. Next word discreet. Discreet का मीनिंग पृथक, सावधान, केयरफुल, कॉजन्स, कॉसस, और इसका एंटो ऑब्ट्रूसिव हो जाएगा। जो भी ऑप्शंस थे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको लगाने थे। नेक्स्ट वर्ड है हैपलेस। हैपलेस का मीनिंग देखिए ये वर्ड से ही पता चल रहा है, हैपलेस दयनीय, भाग्यहीन हम कह सकते हैं, मतलब अनलकी, लूजर, लकलेस ऐसा कह सकते हैं। और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा हैप्पी, लकी। नेक्स्ट वर्ड है इंथुसियाज्म, जिसका मीनिंग हो जाएगा जील, ईगरनेस। ओके फ्रेंड्स, और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा apathy, calm, calmness. Next, next word है मॉर्टल। मॉर्टल का मीनिंग मरणशील, डेडली, तो इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा हेल्दी, सेफ। और लास्ट वर्ड फ्लॉन्ट। फ्लॉन्ट का मीनिंग दिखावा, घमंड से दिखावा करना, एग्जीबिट। इसका अपोजिट वर्ड कवर, हाइड, और शायद कवर ऑप्शन में था तो इसका आंसर हो जाता अपोजिट वर्ड कवर। ओके, देखिए एंटोसेनो में हमें इतने वर्ड मिले हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग ईडियम्स एंड फ्रेजेज को। ईडियम है ईगर वीवर। तो ईगर वीवर का मीनिंग हो जाता है a keen enthusiastic person who works very hard. Okay friends, उत्सुक कह सकते हैं, जो किसी कार्य करने में बहुत ही उत्सुक हो। नेक्स्ट है to break a leg. To break a leg का मीनिंग हो जाएगा गुड लक। होता है ना, हम लोग किसी का अगर एग्जाम है तो हम लोग उसे गुड लक विश करते हैं, तो उस सेंस में to break a leg idioms use किया जाता है। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, एरर एंड इम्प्रूवमेंट में क्वेश्चंस थे, क्वेश्चन टैग से क्वेश्चन पूछे गए थे।
क्वेश्चन थे प्रेजेंट परफेक्ट में और क्वेश्चन टैग में इधर इजिट करके दिया हुआ था, तो वहाँ एरर था। नो सुनर से था एरर, इम्प्रूवमेंट था स्कार्सली से, फ्यू से था, लिटिल से और एज वेल एज के साथ था। क्वेश्चंस कुछ ऐसे थे you as well as I am दिया हुआ था, तो वहाँ एम गलत था। ओके, देखिए मैं आपको टोटल इंग्लिश में बता देती हूँ कितने कितने क्वेश्चंस किस किस सेक्शन से पूछे गए थे। फ्रेंड्स तीन पैसेज पूछे गए थे फाइव फाइव क्वेश्चंस के, तो टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन यहाँ से हो गए। दो क्लोज टेस्ट पूछे गए थे दस दस क्वेश्चन के, तो ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ से। टेन वॉइस थे, ten narration, ten error, ten improvements, five P Q R S, five antonyms, five synonyms, five idioms और five fill in the blanks. Total hundred question इस प्रकार के थे। फ्रेंड्स क्वेश्चंस ज़्यादा हार्ड नहीं था, इजी टू मॉडरेट था। इंग्लिश में इजी ही कहेंगे क्योंकि तीनों पैसेज इजी थे, क्लोज टेस्ट भी इजी थे, प्रीपोजिशन और वर्ब रिलेटेड भरने थे। नेक्स्ट देखिए अब हम लोग जीएस सेक्शन को देख लेते हैं। क्वेश्चन आया था संविधान दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस नवंबर। हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि करंट अफेयर पूछे गए थे दो हज़ार उन्नीस के नवंबर दिसंबर और दो हज़ार बीस के जनवरी फरवरी मार्च, इसी के बीच के करंट अफेयर थे, इधर हाल फिलहाल के नहीं थे। और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं नोबेल पुरस्कार मैंने कहा था पढ़ के जाना, लेकिन नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बीस का नहीं दो हज़ार उन्नीस का एग्जाम में आया था, वो केमिस्ट्री का। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आया था बिकमिंग पुस्तक के लेखक कौन है, तो बिकमिंग पुस्तक के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से यूनेस्को विरासत सूची में कौन शामिल नहीं है, तो ऑप्शंस दिए हुए थे सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान, गेटवे ऑफ इंडिया, अजंता गुफा और लाल किला। तो आप लोग को ध्यान हो तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गेटवे ऑफ इंडिया, इसे यूनेस्को में अभी तक शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था पटियाला वंश के संस्थापक कौन थे, तो इसके संस्थापक आला सिंह थे, उन्हीं के नाम पर ही पटियाला नाम पड़ा है जो पंजाब में है, तो पटियाला वंश के संस्थापक आला सिंह थे। प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी, ये क्वेश्चन आया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1867। और फ्रेंड्स प्रार्थना समाज अगर नेक्स्ट शिफ्ट में पूछे जाए कि किसके द्वारा कौन संस्थापक थे, तो केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्मारंग पांडुरंग और देवेंद्र ठाकुर के द्वारा स्थापना की गई थी प्रार्थना समाज की। तो आप नेक्स्ट शिफ्ट जिनका या नेक्स्ट डे में है वो लोग सत्य शोधक समाज, वेद समाज, ये सब कुछ कुछ एशियाटिक सोसाइटी, कुछ कुछ संस्थाएं आप लोग याद कर लें इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंग कमांडर अभिनंदन को किस वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स ये पिछले साल जो पाक से रिलेटेड हुआ था उसमें अभिनंदन वर्धमान को वीर चक्र दिया गया था। ओके फ्रेंड, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 मार्च 2020 तक भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन थे? तो इसका राइट आंसर अजीत डोभाल। शरीर का सबसे सबसे कठोर ऊतक पूछा गया था, तो teeth enamel, tooth enamel. Okay friends, next question है, कोयना, तुंगभद्रा और भीमा किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये कृष्णा नदी की सहायक नदी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, खानवा का युद्ध कब हुआ था? तो खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में हुआ था। किसके इसके बीच? राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था। और एक क्वेश्चन पानीपत का युद्ध से हुआ था, जो कि किसके किसके बीच में हुआ था ये पूछा गया था। तो इब्राहिम लोदी का किसके साथ हुआ था? बाबर के साथ हुआ था, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि नेक्स्ट शिफ्ट में जिनके भी एग्जाम है वो खानवा का युद्ध, घग्गर का युद्ध, बाबर से रिलेटेड जितने भी युद्ध हैं, चंदेरी का युद्ध, ये सब आप लोग पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसका फारसी अनुवाद रज्मनामा है? तो महाभारत का फारसी अनुवाद रज्मनामा है। देखिए मैं आपको बोली थी 2019 का नोबेल पुरस्कार से पूछा गया था, जो कि क्वेश्चन था, रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्र के व्यक्ति कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाता John B Goodenough. Next, मृदु पेय सॉफ्ट ड्रिंक में कौन सा गैस प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शंस में थे carbon dioxide, carbon monoxide, oxygen और नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर होगा carbon dioxide, CO2। Okay friends, तो फ्रेंड्स ये थे ये थे आज फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस और एक क्वेसी कोड से क्वेश्चन था। तो फ्रेंड्स जिनके भी नेक्स्ट शिफ्ट में है उन्हें ऑल द बेस्ट, और जिन लोगों का जिन लोगों का भी एग्जाम बचा हुआ है वो लोग भाग को देख के जाए। फ्रेंड्स भाग से दो क्वेश्चन थे, एक तो भाग 12 क्वेश्चन आया था, डायरेक्ट क्वेश्चन था कि वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद किस भाग से संबंधित है, तो इसका तो ये भाग 12 हो जाता। तो और एक और क्वेश्चन था भाग से, वो स्टूडेंट को याद नहीं था। तो आप लोग तो 2019 के नोबेल पुरस्कार पढ़ ले, वित्त संविधान भाग को पढ़ ले, तो और जो जो क्वेश्चंस मैंने बताए हैं उससे रिलेटेड कुछ कुछ और जानकारियाँ जिनके नेक्स्ट डे है वो लोग पढ़ ले। और फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो आप लोग इसे लाइक कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबा ले ताकि नेक्स्ट शिफ्ट के जो भी एनालिसिस मैं करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। और जिनके भी नेक्स्ट में एग्जाम है नेक्स्ट शिफ्ट में, वो लोग टेलीग्राम चैनल में इनक्रेडिबल सक्सेस में आकर अपने मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस को शेयर कर सकते हैं। Okay friends, take care, bye.